आज हम लोग क्लास 10 इंग्लिस बोग फर्स्ट फ्लाइट के पोयम के बारे में जानते हैं पोयम का नाम है एक टाइगर इन दजू यानि ये टाइगर है बाग है चिडिया घर में इसके पोयट है लेसली नौरिस तो लेसली नौरिस की एक विता है एक टाइगर इन दजू तो सबसे पहले हम इस पोयट के बारे में जानते हैं लेसली नौरिस के बारे में तो ये जो नेशली नौरिस थे ये एक पोईट थे कभी थे और साट श्टोरी राइटर थे यानि छोटी छोटी कहानिया लिखते थे He was born in 1921, 1921 में इनका जन्म हुआ, इन वेल्स, वेल्स में, योरोप में लेशली नौरिस है डिसाइड़, at an early age, that he would become a poet तो बचपन से ही इनका ये ख्वाप था, इनका ये सपना था कि मैं बड़ा होकर, poet बनूँगा, एक कभी बनूँगा His first poem was published in 1938, जो इनकी पहली poem की book आई, वो 1938 में published हुई But his first book of poetry came out in 1943, लेकिन जो poem की book थी, वो 1943 में ही आप आई In July 1942, Norris married Catherine, better known as Kitty, इनकी शादी हुई 1942 में Kitty से और ये फिर England चले गए तो इस poem में, एक tiger in the zoo में, Leslie Norris ने जो tiger है, उसके बारे में बताया है, दो तरह के tiger का compression किया है एक tiger जो की चलिया घर में है, zoo में है, और एक tiger जो की जंगल में है दोनों के behavior में क्या अंतर है, ये Leslie Norris ने इस poem के माध्यम से बताया है तो सबसे पहले हम देखते हैं, first stanza He stalks in his vivid stripes, the few steps of his cage on parts of velvet quiet in his quiet rays अब देखिए जो tiger है, जो चिडिया घर में tiger है, उसके बारे में ये बता रहे है कि वो धीरे-धीरे कदमों से, stalks, यालि धीरे-धीरे चलना in his vivid stripes, तो धीरे-धीरे कदमों से, इस first rope से the few steps of his cage, जिस cage में, जिस पिजड़े में, वो रखा हुआ है, उसको रखा गया है tiger को, वो धीरे-धीरे कदमों से चल रहा है on patch of velvet quite, और जो patch है, जो उसका पैर है, जो paw है, आपको मालूब है कि कितना मुलायम होता है, जैसे velvet, जैसे मकमल, और जब tiger चलता है, तो उसके पैर इतने मुलायम होते हैं, कि उससे आवाज नहीं आती है, बिलकुल शांती से tiger चलते हैं in his quiet ways, और जो raise है, जो anger है, जो गुसा है, वो छिप गया है जो tiger के अंदर raise है, anger है, गुसा है, वो चिडिया घर में, जू में छिपा हुआ है और वो सीधे कदमों से धीरे-धीरे उस जू में, उस अपने बाड़े में, उस अपने केज में चल रहा है अब देखे सेकेंड स्टेंजा अब सेकेंड स्टेंजा में, पोएट लेसली नौरी से बता रहे हैं, कि अगर यही tiger, जंगल में होता, फॉरेस्ट में होता, तो उसका बिहैबियर क्या होना चहिए था यहाँ पर ही लिखा हुआ है, एची ही प्रोनाउन, यही tiger के लिए प्रियुक्त हुआ है, tiger को ही लिखा गया है he should be lurking in shadow, lurking, यानि घात लगा कर, आपको मालूम है, tiger, lion, fox, जितने भी wild animal हैं, वो lurking करते हैं, घात लगा कर बैठे रहते हैं, और अपने शिकार पे attack करते हैं तो उसे क्या करना चाहिए, इस tiger को, यदि जंगल में होता, he should be lurking in shadow, उसको घात लगा के जंगल में बैठे रहना चाहिए था, लेकिन इंसानों ने उसे चुडिया घर पहुचा दिया, zoo पहुचा दिया, इसके वज़े से जो उसकी natural activity है, वो दब गई है, इसके बज़ाए उसे जंगल में होना चाहिए था, उसे इस समय घात लगा कर शिकार करने के लिए जाना चाहिए था, sliding through long grass, और sliding करते हुए जंगल में जो लंबे लंबे ग्रास हैं, उसके बीच से धीरे धीरे गुजरते हुए, अपने शिकार की तरफ, near the water hole, और जो water hole है, जो पानी का सुर जानवर पानी पीने के लिए आते हैं, और ऐसे जगहों पे ही tiger, fox, lion या और भी wild animal शिकार करते हैं, where plump deer pass, और ऐसे water के स्रोत पे जाकर के, जहां पे जो deer है, जो हिरन है, जो मोते और ताजे हिरन है, उनका शिकार करना चाहिए था, तो इस tiger को जो जू में है, जिस condition में, यदि जंगल में होता, तो उसका behavior natural होता, artificial नहीं होता, Leslie Norris अपने poem के third stanza में लिखते हैं, अब जंगल में tiger को क्या करते हैं, क्या करना चाहिए, तो उसे अपने दाथ चमकाते हुए, टाइगर को जो दाथ देखिए, उसका बहुत shining teeth होता है, तो snorling करना चाहिए, snorling यानि जो tiger अपने दाथ चमकाते हुए शिकार करते हैं, तो उसको हम snorling कहते हैं, around houses, जो जंगल के किनारे के मकान होते हैं, जंगल से दूर होते हैं, तो वहाँ पर कभी-कभी tiger डराने के लिए या उस जगह जाते हैं, तो जिससे लोग डर जाते हैं, तो ये काम उसको करना चाहिए था, at the jungles is, जंगल के किनारे, जहां पर human रहते हैं, मनुसे रहते हैं, उनको डराना चाहिए था, bearing his white fangs, और जो उसका fangs है, जो दांत है, उसको bear करना चाहिए था, दिखाना चाहिए था, his claws, उसको दिखाना चाहिए, terrorizing the village, और village को terrorize करना चाहिए, यानि village को जो human की बस्ती है, मनुसियों की बस्ती है, उसको डराना चाहिए, भैभीत करना चाहिए, ऐसा Leslie Norris लिखते हैं, कि ये tiger का natural phenomena है, natural nature है, अब हम देखते हैं, fourth stanza में, fourth stanza में लिखा हुए है, but he is locked in a concrete sale, लेकिन हालत क्या है, zoo की, zoo में चिडिया घर में एक sale बना हुआ है, एक पिजड़ा बना हुआ है, वो किसका है, concrete का है, और इसको lock कर दिया गया है, इस tiger को उसमें lock कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है, his strength behind bars, जो उसका strength है, tiger की जो शक्ती है, वो तो दब गई, jail में, bars में, पिजड़े में, stocking the length of his cage, stocking, यानि जो धीरे धीरे चल रहा है, पिजड़े के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, धीरे धीरे, ignoring visitors, जो लोग उसको देखने आ रहे हैं, जो लोग चिड़िया खर में विजिट करने जा रहे हैं, उस से उस tiger को कोई मतलब नहीं है, वो उन सारे visitors को ignore कर रहा है, क्योंकि वे लोग उसके इस समय किसी काम के नहीं है, क्योंकि tiger अपने natural habitat में ना होकर के, इंसानों के बनाए हुए habitat में है, पाचवाइं श्टेंजा देखिए, अब उसको सुनाई पड़ता है, रात में लास्ट वाइस अंतिम साउंड सुनाई देती है, जैसे चीडिया घर में होता है, रात्री के समय पेट्रोलिंग कार जाती है, सारे जानवरों का चेक अप होता है, कि सारे जानवर अपने केज में, अपने बार्स में सही सलामत हैं की नहीं हैं, जो गस्ट करने वाली कार हैं, जो उस चिडियागर को गस्त करते हैं, पेट्रोल करते हैं, चक्कर लगाते हैं जानवरों की सुरच्छा में And it stares with his brilliant eyes And it stares with his brilliant eyes और उस चिडियागर करता है, घूरता है, गेज करता है, देखता है अपने brilliant eyes से, यहां brilliant का मतलब है signing अपनी चमकदार आँखों से देखता है उस पेट्रोलिंग कार को जो चिडियागर में round लगा रहे है At the brilliant stars, तो राच्री का समय है, अपनी signing eyes से वो देखता है और अपने brilliant eyes से उस राच्री में brilliant stars को देखता है तो इस तरह से आप देखते हैं, Leslie Norris ने a tiger in the zoo में दो तरह का behavior जो tiger का होता है, उसका comparison किया है कि एक ही tiger यदि zoo में है, चिडियागर में है, तो उसका behavior कैसा होता है और वही tiger यदि जंगल में है, forest में है, तो उसका behavior कैसे change होता है इसमें political devices भी है, इसको आप description box में देखेंगे और जितने questions answers हैं, description box में लिखे हुए हैं, उसको copy में करेंगे और इस poem को, four lines poem को learn भी करेंगे, ताकि आपको exam में अच्छे number प्राप्थ हो सके और भी सारे chapters cover किये गए हैं, इस channel के playlist में जाकर सारे videos को बहुत आसानी से देख करके, आप अपने homework, classwork को complete कर सकते हैं Happy learning!